अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। अच्छा, मुझे एक बात नहीं समझ आती है, ये जो डीडी की वाइफें है, चाहे पहली हो चाहे तीसरी हो, इसके इन सब के अंदर एक चीज़ बहुत कॉमन है। आप लोगों ने अगर ध्यान दिया होगा, जब इनको सिंपैथी चाहिए रहती है ना, तो ये हाथ में ड्रिप लगा के आ जाती है, कभी इंजेक्शन लगा के, तो कभी क्या। हमेशा इन लोग दिखाते हैं कि हम बीमार है। और यही हुआ जो फर्स्ट वाइफ थी इसकी, डीडी की, इसने जब अपनी भाभी के ऊपर वीडियो बनाई है अपने भाई के ऊपर, तो इसने भी हाथ दिखाई कि मैंने ड्रिप लगवा के आई हूँ, मैंने इंजेक्शन लगाई हूँ। मतलब कि इस चीज़ से सिंपैथी लेना तीनों के अंदर कॉमन है, इस बात के ऊपर ध्यान ज़रूर देना। भाई ये जो डीडी की एक्स वाइफ है ayesha, इसको ये बात बहुत बुरी लगी। इसने पहले तो ये बोली कि भाभी की जब वीडियो आई तो मुझे बहुत बुरा लगा, बहुत मैं डिसहार्ट हुई। फिर बाद में बोल रही है कि नहीं, उन लोगों ने अगर वीडियो बनाई तो मुझे कोई बुरा नहीं लगा, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अरे भाई तू पहले एक बात के ऊपर टिक तो जा। अच्छा, ये, ये बात को लेके डिसहार्ट हुई है कि इसकी भाभी ने नैना के लिए वीडियो बनाई है। असल में हुआ क्या ना कि इसको जब इसका अली मिल गया तो इसकी भाभी ने, भाई ने फ़ोन करके इसको, अ, मुबारकबाद दिए, और नैना को भी उन लोगों ने, जब नैना का फर्स्ट बेबी हुआ तो उन लोगों ने मुबारकबाद दिए। तो ये बात है ना, इसको बहुत बुरी लग गई कि मुझे कॉल पे मुबारकबाद दी गई और उनके लिए वीडियो बनाई गई, नैना के लिए वीडियो बनाई गई। मतलब कि यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे, ये बोल रही है कि मैं कभी हसद जलन नहीं रखती हूँ, खुद ही अपने ही मुंह से बोल रही है। और यहाँ पे साफ नज़र आ रहा है कि इसको कितनी हसद और जलन हुई ये बात के ऊपर कि वीडियो क्यों बनाई गई। जाहिर सी बात है, सीधा सीधा शाउट आउट जाता है, है ना। सब के वीडियो के थ्रू अगर किसी को शाउट आउट चला गया है तो इसको इतनी जलन हो गई कि इसने वीडियो बना दी और फिर बोल रही है कि मैं किसी से हसद और जलन नहीं रखती हूँ, नीयत अच्छी रखना चाहिए, अल्लाह बहुत नवाजता है। अरे भाई तुम खुद ही जलन दिखा रही हो, तुम खुद ही हसद बता रही हो, फिर तुम बोल रही हो कि हसद और जलन नहीं रखना चाहिए। अपने मुंह से ही अपनी ही पोल खोल रही हो बैठ के। अच्छा भाई, तो इसने जो ये वाली वीडियो बनाई है जिसके अंदर इसने अपनी हसद और जलन, अ, बताई है, तो इसको ये बात बुरी लग गई कि मुझे कॉल पे क्यों बोला गया और नैना के लिए वीडियो क्यों बनाई गई, ठीक है। और इसने ये भी बोली कि वो लोग बड़े ब्लॉगर है, वो अपने आप में मसरूफ़ रहते हैं और मुझे जो टाइम पे ज़रूरत थी वो टाइम पे मेरे साथ में कोई भी नहीं था। मुझे ये नहीं समझ आ रही है कि इसको इतना दुख अब क्यों लग रहा है, क्योंकि जब ये और इसकी बहन मिल के Dilbar के साथ में झगड़ रहे थे, गंदी गंदी एक दूसरे के ऊपर तोहमतें लगा रहे थे, एक दूसरे की पोल खोल रहे थे, बातें निकाल रहे थे, वो टाइम पे भी बहुत झगड़ा इनका हुआ था। वो टाइम पे भी ना ही इसका बाप आगे आया था इसकी सपोर्ट के लिए, ना ही इसका भाई आगे आया था। यहाँ तक कि ये खुद भी वो टाइम पे ज़रा सी भी नहीं बोली थी कि मेरा बाप और मेरे भाई मेरे लिए क्यों नहीं बोले। उल्टा इसने salma के ऊपर इल्ज़ाम लगा दी थी कि उसने ना Dilbar का साथ दी है, जबकि salma ने वीडियो में दोनों को समझाई थी कि अपना अपना काम करो और इस तरह से उसने बोली थी। अब सच्चाई जो भी है नज़र तो आती है कि अगर ये आ, मतलब वो टाइम पे जो वीडियो बनी थी उसके अंदर यही साबित हो रहा था कि इसने अपने बच्चे को ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी, अपने बच्चे को छोड़ दी थी, तो उसके ऊपर से सभी ने वही वीडियो बनाए थे। तो वो टाइम पे जब वीडियोस बनी थी वो टाइम पे किसी ने इसको सपोर्ट नहीं किया था। वो टाइम पे इसने आवाज़ क्यों नहीं उठाई कि मेरे भाइयों ने और मेरे बाप ने मेरे को सपोर्ट नहीं किया। अभी इसको क्या चुल मच गई कि इसने वीडियो बना डाली। इसकी सच्चाई भी मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। रही बात कि इसको इतना दुख हो रहा है salma और असगर के ऊपर कि उन लोगों ने मेरा सपोर्ट नहीं किए, मेरा साथ नहीं दिए, तो इसको अपनी बहन के ऊपर अफसोस क्यों नहीं हुआ? क्या इसकी बहन ने वीडियो बनाई? इसकी बहन ने कौन सी वीडियो बना दी इसके लिए? हाँ, जिसके साथ में ये भटकती फिरती है, इसकी बहन ने इसके कौन से सपोर्ट में वीडियो बनाई थी? जब इसके बाप की और इसकी बड़ी बहन की वो नज्जो झाड़ू वाली चुड़ैल के झगड़े हो रहे थे, इसने कौन सा अपने बाप को सपोर्ट की थी? क्या बोले थे इन लोगों ने कि आज लड़े कल एक हो जाएंगे, यही बोल के सलमान और ये हट गए थे ना। तो आज ये किस मुंह से उम्मीद रखती है कि कोई इसकी सपोर्ट में क्यों नहीं आया, और किस बात की सपोर्ट भाई? हाँ, तू Dilbar से यहाँ पे वीडियो बना बना के लड़ती है, फिर तुम लोग कैफ़े में बैठ के, कभी होटल में बैठ के मीटअप करते रहते हो, मिलते हो, बातें करते हो। तुम लोगों का डिवोर्स हो चुका है फिर भी तुम लोग मिलते हो, बात करते हो, वीडियो कॉल होती है, वीडियो पे सॉरी इस पे व्हाट्सएप पे बातें होती है, चैट वगैरह होती है। तुम लोग तो खुद ही वही हो ना कि आज लड़े हो कल एक हो जाओगे। तुम लोगों के बीच में बोलने वाला बेवकूफ़ बन जाता है। और यही सारे डायलॉग तूने नज्जो और तेरे बाप के झगड़े के बीच में बोली थी, तो तू कैसे उम्मीद रखती है कि तेरे बीच में कोई आए? और ये बताना कि तू कितना salma के लिए खड़ी हुई है। जब salma की ज़िंदगी में इतना बड़ा तूफान आया हुआ था, वो रात रात भर अकेले रोती थी, बिलखती थी, अपनी जान देने की कोशिश की थी, तेरी कौन सी ऐसी वीडियो आई थी जो तू डट के खड़ी थी उसके साथ में और तूने पिटारा का सच बोला था अपने मुंह से? तू तो हमेशा पिटारा को चाटती है, तू तो हमेशा उसकी चाटू बने रहती है, तो तू कौन सा उसको सपोर्ट की है जो तू उम्मीद रखी थी कि मुझे सपोर्ट नहीं किया गया? तूने कौन सी वीडियोस बना डाली थी salma के लिए उसके अच्छे और बुरे टाइम पे, जो तू बोल रही है कि नैना के लिए वीडियो क्यों बनाई गई? क्यों भाई, तूने salma को खरीदी है क्या? अच्छा, मक्कार कितनी है ये, इसकी बातों से ही पता चल रहा है। इसने बोली जब मेरी भाभी के साथ में बुरा हुआ था तो हम लोग कोई फंक्शन में थे, मुझे किसी की कॉल आई, फिर मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो गई कि अरे भाभी के साथ ये क्या हो गया। दूसरे ही पल में बोल रही है कि पता नहीं हुआ था कि नहीं हुआ था, हमने आंखों से नहीं देखे। मुझे है ना एक बात ये नहीं समझ आती है, ये आंखों से देखने वाली बात, क्या लोग लाइव कर रहे थे जो भी गुनाह कर रहे थे असगर और सितारा, तो उन लोग ने क्या कोई लाइव में किए थे, कोई लाइव लगा के उन लोग ये गुनाह कर रहे थे? जो लोग बोलते हैं कि हमने अपनी आंखों से नहीं देखा, भाई जब चोर चोरी करता है तो क्या वो उसके प्रूफ खुद ही बनाता है? हाँ, जब कोई गुनाह करता है तो वो प्रूफ खुद ही बनाएगा, वो इनको दिखाएगा। इसको अपने बहन भाई का, सगे भाई का इसको देखना था कि उसने गुनाह कैसे किया है। तो जो लोग ये डायलॉग मारते हैं ना कि भाई हमने आंखों से नहीं देखा, तो थोड़ा सी ना खुदा का खौफ करो।
मैं ayesha से पूछना चाहती हूँ, क्या तू अपने हस्बैंड के ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लगाएंगी? हाँ, क्या तेरा हस्बैंड तेरे ऊपर इस तरह का इल्ज़ाम लग, लगाएगा? जब कोई बात हुई होगी तभी तो इतनी बड़ी बात निकली थी ना बाहर। तो ये बोलने से पहले ना मैं तो बोलती हूँ तुम लोग है ना गिरगिट ने भी ना तुम लोगों को देख के ना आत्महत्या कर ली होंगी, उसने भी है ना अपने आप को ख़त्म करने की कोशिश कर ली होंगी कि भाई मेरे से ज़्यादा तो इंसान रंग बदलते हैं। इतना तुम लोग रंग बदलते हो, इतना ज़्यादा तुम लोग दोगलेपने करते हो, खुदा का खौफ नहीं है तुम्हारे अंदर। और बोल रही है कि मैंने वो टाइम पे salma का साथ दी थी, जबकि जब Dilbar से मेरा हुआ था तो salma ने मेरा साथ नहीं दी थी। मतलब सोचो इसके दिल में कितना काला है, इतनी पुरानी पुरानी चीज़ें याद रख के ये टॉन्ट मार रही है और बोल भी रही है कि मैंने भाभी से गिला की थी। अरे भाई तू तेरे बाप की नहीं हुई, जब तेरे आप ये बहनोई तेरी बहन मिल के तेरे बाप को इतना जलील कर रहे थे, आधी रात को उसको मारने के लिए गए थे, तेरा बहनोई दारू पी के अपने ससुर के ऊपर चढ़ गया था उसको मारने के लिए, वो टाइम पे तूने अपने बाप का साथ नहीं दी। तो ये सोचो जो औरत अपने सगे बाप की नहीं है वो भाभी की हो सकती है या वो किसी की भी हो सकती है? बिल्कुल भी नहीं हो सकती। जब इन लोगों ने अपने बाप के लिए आवाज़ नहीं उठाई ना, वो दिन से ये मेरे नज़रों से गिर गई है। इतनी कोई घटिया औलाद नहीं देखी मैंने, जो अपने बाप के लिए नहीं खड़े हुई वो दूसरों से उम्मीद करती है कि मेरे लिए खड़े हो। लानत है तुम्हारे ऊपर भाई। तो ये जब इसके अली जान को लेने के लिए जा रही थी तो इसने ये बोली कि मैंने मेरे सास ससुर को भी नहीं बताई थी, मेरे हस्बैंड मुझे फुल सपोर्ट करते हैं, मैंने उनको भी नहीं बताना ज़रूरी समझी, मैं सुबह सुबह पहुंच गई अली जान को लेने के लिए। दूसरे ही पल में ये बोलती है कि जब मैं लेने के लिए गई थी मैं अपने आप को बहुत अकेला महसूस कर रही थी, मैं अपने आप को बेबस महसूस कर रही थी। अरे भाई जब तेरे ससुराल वाले तुझे इतना सपोर्ट करते हैं, तू खुद बोल रही है ना कि मैं अपने ससुराल वालों को इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट इसके लिए देती हूँ क्योंकि मेरे मायके वाले मुझे उस तरह से सपोर्ट नहीं करते। तो तुझे अगर बेबसी महसूस हो रही थी, अकेलापन महसूस हो रहा था, तो तूने तेरे सास ससुरों को क्यों नहीं बताई, तूने तेरे हस्बैंड को क्यों नहीं बताई? मतलब तुझे उसी तरह से सपोर्ट चाहिए था, मतलब सिर्फ और सिर्फ salma asghar की सपोर्ट चाहिए था। बेबस कैसे महसूस कर रही थी जब तेरा पूरा ससुराल, तेरा हस्बैंड तेरे सपोर्ट में है, तो तू अपने आप को बेबस कैसे महसूस कर रही थी? बेबस तो वो टाइम पे salma थी जो ना मायके, और उसका तो मायका ससुराल दोनों एक ही है, जो कि कोई भी उसके साथ में नहीं खड़ा था। उसने तो आके तेरे से गिला नहीं की कि ayesha मेरे लिए नहीं खड़े हुई, मैं तो बेबस महसूस कर रही थी। तुम लोग आके खड़े हो जाते हो जैसे पता नहीं कोई एग्रीमेंट साइन करवाए हो तुम लोगों ने salma से कि हमारे लिए आके तू ही खड़े होंगी। बार बार ये बोल रही है ये कि मुझे एक भी कमेंट नहीं की किसी video में, किसी video में उसने मुबारकबाद नहीं दी कि अली तुम्हारे साथ, तुम्हारे पास में आ चुका है। हालांकि असगर भाई ने कम्युनिटी लगा के बताए कि वो कॉल करके मुबारकबाद दिए थे, लेकिन इसको ना video में मुबारकबाद चाहिए था क्योंकि शाउट आउट आता ना, शाउट आउट चाहिए था इसको, सीधा सीधा बोलना शाउट आउट चाहिए था। अभी जाके मदीना जाके इतना शाउट आउट लेके आई, इसका पेट नहीं भरा है, इसको अलग से भी शाउट आउट चाहिए था कि video बना के ही मुबारकबाद देती। तो भाई तुम्हारा अली जान अभी पैदा नहीं हुआ था, ठीक है, तुमने उसको लेकर आई थी। और ये सारी है ना तुम्हारी और Dilbar की डील हुई है, क्योंकि अब वो फातिमा उसको संभाल नहीं रही है अली को, ठीक है। और रही बात उसकी आ, क्या नाम है, छमिया, छमिया की रही बात, तो अब क्या छमिया अली को संभालेंगी? और वो छमिया के पीछे इतना दीवाना हो गया है कि उसको जब फातिमा नहीं नज़र आ रही है, छोटी छोटी मासूम बच्चियाँ नहीं नज़र आ रही है, तो उसको अली नज़र आ जाएगा क्या? इसके लिए तुम लोगों की डील हुई है कि हाँ अली को लेके जाओ, और तुमने अली को है ना अपने मत्थे नहीं लेके आई है। जो तुमने एक औरत को फंसा के रखी है ना, जिसको तू लूट रही है, वो अली का पूरा खर्चा उठाने के लिए बोली है कि मैं अली का खर्चा उठाऊंगी, अभी से लेके उसकी शादी तक, उसके ज़िंदगी भर मैं उसको देखूंगी, तो तू लेकर आ। तो तूने अली को लेकर आई है, तेरी ममता के वजह से तूने नहीं लाई है, तूने एक कमाई का जरिया बना के उसको लेकर आई है। तो ये सारी बातें करके ना ड्रामा क्रिएट मत कर, और इस तरह की है ना बातें करके ना लोगों को इमोशनल फूल मत बना। अगर तुझे इतनी ही ममता रहती ना, जैसे तूने आज लेकर आई है ना अली को, वैसे तू कुछ साल पहले भी लेकर आ सकती थी, लेकिन तूने खुद ने लाना ज़रूरी नहीं समझी थी। और फिर बाद में अभी आके अली के नाम से सिंपैथी ले रही है। और मुझे नहीं समझ आ रहा है भाई कि नैना का तो पहला बच्चा पैदा हुआ है, ठीक है, उसके साथ में ही अली को लेकर आने की मुबारकबाद को कंपेयर कर रही है, तो ये कैसे कंपेयर कर सकती है? हाँ, और तुझे मुबारकबाद उन लोगों ने कॉल पे दे दिए ना, फ़ोन पे दे दिए, लेकिन तुझे video में ही चाहिए था, कमेंट में ही चाहिए था। वाह भाई वाह, ये अच्छा ड्रामा है इसका। रही बात के सेल्फिश की, ये बोल रही है कि मैंने भाई को पहले ही बोली थी कि मैं ताहिरा से सपोर्ट लूँगी, मैं उससे मदद लूँगी, मैं एक माँ हूँ, तो अगर मैं, मैं आ, मुझे अपने औलाद के लिए सेल्फिश होना पड़ा तो मैं सेल्फिश भी होंगी। ये तो मेरी किस्मत थी कि वहाँ से मुझे मदद नहीं मिली, उल्टा मुझे बातें सुनाई गई, मुझे जलील किया गया। तो बीबी अगर तुझे कानूनी तौर पे मदद ही चाहिए थी ना, तो जैसे वो तेरी एक माँ बनी हुई है, वो तुझे हर चीज़ में सपोर्ट कर रही है, तो क्या वो तुझे एक वकील करवाने में सपोर्ट नहीं करती? एक वही बंदी बची थी जो तुझे सपोर्ट करती है, और भी तो दुनिया में लोग हैं ना। सपोर्ट किस चीज़ का चाहिए था? क्या इसने केस कर दी, कौन सा किसी को अंदर करवा दी, या कौन सा इसने पेपर ऊपर बना के अपने नाम पे अली को कर ली, या इसने ऐसा कौन सा काम की है जो इसको कानूनी तरीके से सपोर्ट चाहिए थी? और अगर चाहिए भी थी तो ताहिरा दुनिया में लास्ट औरत तो नहीं बची थी ना जो इसको सपोर्ट करती। मतलब कि बहाना देखो कितना अच्छा है इसके पास में कि मैं अपने बेटे के लिए सेल्फिश होके ताहिरा के पास गई थी, लेकिन उसने फिर भी मदद नहीं की। मैंने बोली ना बहुत अच्छा कि उसने तेरी मदद नहीं करके बहुत अच्छा काम की, क्योंकि तुम लोग है ना इसी तरह के नाग हो, तुम लोग कभी भी अपना बना लेते हो, कभी भी डस लेते हो। जैसे salma ने तेरे लिए इतना की, उसके बाद भी तू उसको डसने बैठ गई है, तो कल को तू ताहिरा को भी बैठ के डसती, कल को तू पिटारा को भी डसती है ना।
तो ऐसी बंदी की सपोर्ट उसने नहीं करके बहुत अच्छा काम किए। बाकी ये सब बहाना है, अगर इसको ऐसे ही कानूनी सपोर्ट चाहिए थी तो दुनिया में बहुत सारे वकील बैठे हैं, इनके आसपास में वकीलें बैठे हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लोग हैं दुनिया में जो इसकी हेल्प कर सकते थे, लेकिन नहीं, इसको ताहिरा से ही चाहिए था। इसके पीछे भी एक अच्छा खासा ड्रामा है, अच्छा खासा प्लान है जो मैं आप लोगों के साथ में आगे शेयर करती हूँ। बाकी लाइवों में बात हो रही थी, इतना मुझे डीपली कुछ नहीं पता। जैसे कि ये बोल रही थी ना कि एफ आई ए में जाना था ये वो, तो ये सारे काम के लिए एफ आई ए में नहीं जाते हैं। जब बड़ा कांड होता है ना तो एफ आई ए में जाया जाता है, वरना ये बोलते हैं ना वो क्या होता है, वकील के थ्रू करवा लेते हैं यार, वो मुझे नहीं याद आ रहा, तहसीलदार होती है वहाँ पे ये सारे काम होते हैं, ना कि जहाँ पे क्रिमिनल लोग के जो केस चलते हैं वहाँ पे ये काम होगा इसका। तो ये सारा कुछ है ना झूठ बोल के और बहाने बना के ये खुद ही वहाँ पे गई हुई थी ये क्या बोलते हैं मीटअप के लिए, ठीक है। ये सोच रही थी कैसे नहीं तो कैसे ताहिरा से दोस्ती करूँ, मीटअप पे जाऊँ, पिटारा से दोस्ती कर लूँ, शॉर्ट आउट लूँ, उनकी टीम में शामिल होऊँ। ये सारा करने के लिए ना इसने अली का सहारा ली थी, अली के केस का सहारा ली थी। बहाने कर रही है कि मैं एक माँ हूँ, मैं माँ होके सेल्फिश हो सकती हूँ। अरे रहने दे तेरी झूठी बातें। बाकी इसको ये बात बहुत बुरी लगी कि salma ने वीडियो कॉल करी, मुबारकबाद दी नैना को, फिर वीडियो बनाई, फिर मिठाइयाँ बांटी, खुशी का इजहार की। तो ये चाहती थी कि उतना नहीं थोड़ा सी तो मेरे लिए भी कर देते, आ, मैं भी उम्मीद लगा के बैठी थी कि मेरे लिए भी इतना खुश होते। तो भाई तूने अभी अभी तो पैदा की नहीं है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, एक बात बताना कि जब मलाको पैदा हुई थी तो तू तेरी वो वाली वीडियो कहाँ है जब तू वीडियो बना के खुश हो रही थी, मिठाइयाँ बांट रही थी, खुशी का इजहार कर रही थी, सारे ज़माने में ढोल पीट रही थी कि भाभी को लड़की हुई है, भाभी को लड़की हुई है, हा? तू जो सामने वाले से उम्मीद कर रही है, तेरी खुद की वीडियो बताना कि तूने कितना खुशी का इजहार की थी मलाको पैदा हुई थी तो। हाँ, तूने कौन सी कितनी वीडियो बना दी थी, तूने कितनी मिठाइयाँ बांटी थी जो तू उम्मीद लगा रही है salma से कि उसने तेरे बेटे के टाइम पे इतना खुश नहीं हुई और इतनी मुबारकबाद नहीं दी, मिठाइयाँ नहीं बांटी, जबकि तूने पैदा नहीं की है, ठीक है, तूने अभी लेकर आई है उसको, तो तू क्या सटिया गई है, पागल हो गई है, क्या है मतलब इतना तू ये सब क्यों कर रही है? वैसे तो मुझे पता है, लेकिन अगर वो चीज़ों को साइड में रखते हुए मैं नॉर्मल सोचूं तो कोई बंदा इतना कैसे सोच सकता है? उसका पहला बच्चा पैदा हुआ है, ठीक है, और इसने अपने इतने बड़े बच्चे को लेकर आई है जो कि ये खुद ही छोड़ के आई थी, तो उसके सामने ये अपनी खुशी को उसी तरह से कंपेयर कर रही है। कमाल है इसकी। बाकी भाई अली के नाम से ये औरत बहुत ज़्यादा सिंपैथी ले रही है, माँ के हक से मैं ये बोलूँ, माँ के हक से मैं वो सोचूँ। अच्छा एक बात बताओ, ये जो इतना दुख कर रही है salma के ऊपर, असगर के ऊपर, भाइयों को कुछ नहीं बोल रही है, खैर ये सिर्फ और सिर्फ salma के ऊपर अटैक कर रही है।
कि भाइयों ने तो कुछ नहीं भी दिया तो चलो छोड़ो, मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन भाभी के ऊपर उम्मीद थी कि वो दो लफ्ज़ बोलती, ये करती वो करती। एक बात बताओ, जब salma की डिलीवरी होने वाली थी, उसकी माँ वही टाइम पे salma को छोड़ के इधर आ गई थी, तो किसको salma की इतनी फ़िक्र हुई थी? कौन जाके उसके पास में बैठ गया था? कौन उसकी देख रेख कर रहा था? किसको इतनी मतलब मोहब्बत हुई थी, रिश्ते निभाने की चुल मची थी, कौन पहुंचा था वहाँ पे? और ये रुबीना और नैना अगर गए भी थे ना तो उनको भेजा गया था, उन लोग खुद से नहीं गए थे, ठीक है। उनका खर्चा उठाया गया था, वहाँ पे भी उन लोगों को पूरा पूरा खर्चा कराया करा था उनके पीछे, तब जाके उन लोग वहाँ पे गए थे। लेकिन फिर भी चलो वो भी उनका एहसान है कि उन लोग चले तो गए कम से कम। तो इंसान को ना किसी का एहसान नहीं भूलना चाहिए। तो सोचो आप लोग, वो टाइम पे रुबीना जाके इतने दिन रही थी, वो जैसे भी मदद की, थोड़ी की ज़्यादा की, लेकिन उसने salma की वो टाइम पे मदद की थी। तो उसके सामने अगर नैना नैना के बच्चे को लेके salma ने एक video बना दी तो कौन सा गलत कर दी? क्या ये वो टाइम पे गई थी? क्या इसने जाके salma की हेल्प की थी? क्या ये salma के लिए परेशान थी? इसने सोची थी कि salma वहाँ पे अकेली है तो उसकी डिलीवरी होगी तो कैसे मैनेज करेंगी, बच्चे छोटे हैं, दूसरे घर में बच्चे हैं। वो टाइम पे इन लोगों को क्यों नहीं याद आता है कि हमें कौन सा फ़र्ज़ निभाना था? सामने वाले पे तो तुम लोग उंगली उठा लेते हो, लेकिन तुम्हारा फ़र्ज़ निभाने वाली बात तुम लोग कैसे भूल जाते हो? बाकी ये कह रही है कि मुझे इन लोगों ने मुबारकबाद नहीं दी, ईद की भी मैंने मैसेज की थी तो इन लोगों ने कोई रिप्लाई नहीं दिया। इन लोगों को ये बात बुरी लगी है कि तुमने ताहिरा से कांटेक्ट किया है, तो इस बात को लेके उन लोग नाराज़ है मेरे से, मेरे से रिप्लाई नहीं कर रहे। तो जाहिर सी बात है तुम्हारे बच्चों को गालियाँ नहीं पड़ी है आयशा बेगम मैडम, तुम्हारे बच्चों को गालियाँ नहीं पड़ी है, तुम्हारे कैरेक्टर पे बात नहीं हुई है। जो औरत तुम्हारे कैरेक्टर पे बात करेंगी, जो औरत तुम्हारे बच्चों के कैरेक्टर पे बात करेंगी, तुम्हारे बच्चों को गालियाँ देंगी, अगर तू बैठ के उनके तलवे चाट रही है तो फिर salma का बनता है ना कि वो तेरे से राब्ता ना रखे। क्या भरोसा भाई तू उनकी एजेंट बन गई हो, हाँ तू ले जाके उनको बातें देंगी। मैं तो बोलती हूँ बहुत सही की salma ने तेरे से दूरियां बना के, और ये हमेशा बना के रखना चाहिए। तुम्हारे जैसी औरत जो सेल्फिश होके खुद ही बोल रही है मैं सेल्फिश हो गई हूँ बच्चे के लिए, कोई तू सेल्फिश नहीं हुई है, और बच्चे के लिए तो बिल्कुल भी मत बोल, तू तेरे लिए सेल्फिश हुई है। आप लोगों को ना मैं अब इसका सच बताती हूँ। आप लोगों को पता ही है कि ताहिरा ये लोग क्या करते हैं, जब लोग उनसे माफ़िया मांगते हैं और पिटारा की टीम में जाने की बात करते हैं, पिटारा के सपोर्ट में जाने की बात करते हैं, तो वो क्या करती है, वो पहले तो माफ़ी वाली video बनवाती है। अगर उसके लिए पिटारा के लिए किसी ने भी video बनवाए बनाया है ना, तो वो माफ़ी वाली video बनाती है, फिर वो salma के ख़िलाफ़ video बनाने लगाती है, है ना। ये चीज़ें तो वाईटी पे चल रही है, सभी को पता है।
खैर इसने तो कभी पिटारा के लिए कुछ बोली नहीं है, जबकि उसने इतना गलत की थी salma के लिए, फिर भी ये बंदी ने आके एक लफ्ज़ पिटारा के लिए नहीं बोली। तो चलो माफ़ी वाली वीडियो तो इससे बनाना मुमकिन ही नहीं था, मुनासिब ही नहीं था, बनता ही नहीं था कि इससे माफ़ी वाली वीडियो बनाई जाए। तो वहाँ से इसको डिमांड हुई है कि तुम salma के ख़िलाफ़ वाली वीडियो बनाओ, तब जाके ना तुमको पिटारा लोग है ना सपोर्ट करेंगे, तब जाके पिटारा वाले इसको एक्सेप्ट करेंगे। इसलिए इसने ये salma के ख़िलाफ़ वीडियो बनाई है, ना कि इसलिए बनाई है कि ये अपने अली जान के लिए परेशान है, सेल्फिश हो गई है, भाई का बुरा लग गया, भाभी का बुरा लग गया, ये सारी बातें नहीं है। इसके पास में डिमांड रखी गई है कि तू salma के ख़िलाफ़ वीडियो बना, तब हमें तू आके बताना, तेरी वीडियो हम देखेंगे, ठीक है, और salma से पूरे रिश्ते नाते ख़त्म कर, तब जाके हम तुझे एक्सेप्ट करेंगे। तो देख लो इसने वीडियो में क्या बोली है कि मेरी तो बात नहीं हो रही है, लोग मुझे रिप्लाई नहीं करते, लोगों ने मेरे से रिश्ता ख़त्म कर दिए, मुझे फ़ोन नहीं करते, मुझे मुबारकबाद नहीं दिए। मतलब ये जता रही है, ये जाहिर करना चाह रही है कि हाँ देखो मैंने सारे रिश्ते ख़त्म कर दी हूँ, salma अब मुझे रिप्लाई नहीं करती है, अब मेरा उससे कोई रिश्ता नहीं है। ये सारा कुछ ये जाहिर क्यों कर रही है अपने वीडियो में? उनको खुश करने के लिए, ताकि वो लोग इसको सपोर्ट करें। अली के लिए नहीं है, चैनल चलाने के लिए, डॉलर बनाने के लिए। अरे भाई तुझे अगर पिटारा की सपोर्ट में जाना है तो तलवे चाट के सीधे से चली जा। हर किसी को यही रास्ता क्यों मिलता है कि salma को गंदा करके ही जाना है? शर्म नहीं आती है तुम लोगों को? और ये मैं इसके लिए सिर्फ नहीं बोल रही हूँ, आप लोगों को यहाँ पे इतिहास मिलेगा। जब भी लोगों को पिटारा की गोद में जाके बैठना था ना, तो वो लोग क्या करके गए, salma को गंदा करके गए। और ये चीज़ें आप लोगों को मैं नाम क्या लूँ, आप लोगों को खुद ही पता है कि कौन-कौन ये रास्ते से गया है, किस किस को बोला गया है कि पहले salma के खिलाफ वीडियो बनाओ तब तुमको एक्सेप्ट करेंगे, चाहे वो एसजे हो, चाहे वो दूध वाला हो, चाहे जो भी हो, हर कोई salma को गंदा किया है तब जाके उसको एक्सेप्ट किए इन लोगों ने। और यही काम ये भी कर रही है। तो आप लोगों को क्या लगता है ये अपनी नाराज़गी जता रही है? नाराज़गी नहीं जता रही है, ये अपना रास्ता साफ कर रही है salma को गंदा करके। लख दी लानत है तेरे ऊपर। अब आप लोग खुद सोचो कि सेल्फिश कौन है, धोखेबाज कौन है, गिरा हुआ कौन है। इसको उनकी गोद में जाके बैठना है तो ये salma को गंदा कर रही है और salma से क्या उम्मीद वाली बातें कर रही है कि मुझे मुबारकबाद नहीं दी, वो भी वीडियो बना के। शर्म आनी चाहिए तुझे घटिया औरत, शर्म आनी चाहिए। सोचो उनकी गोद में जाके बैठने के लिए salma को गंदा कर रही है और salma को गंदा करते हुए लोगों ने वीडियो बनाई है ना, तब जाके उसको एक्सेप्ट किए। ये बात आप लोगों को भी अच्छे से पता है। यही चीज़ ये कर रही है, अपने भाई को गंदा कर रही है, salma को गंदा कर रही है। अरे भाई तुम लोगों की ज़रूरत नहीं है salma को, उसके साथ में अल्लाह है। और मैं salma को भी यहाँ पे बोलना चाहूँगी, मेहरबानी करो, हर किसी से ना दस बार नहीं डसा जाता। पहले भी ये औरत ने तुम्हारे खिलाफ बोली थी, बकवास की थी, फिर भी तुम बैठ के इसको दावतें खा रही खिला रही हो, इसको अपने घर में घुसा रही हो, फिर इसको वहाँ ले जा ले जा के होटल में खाना खिला रही हो, खातिरदारी कर रही हो, क्या सिला दी इसने? तो आइंदा से ना याद रखना इस चीज़ को। तो चले जी इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।